गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मैं मनिस कुमारा आप सभी के सामने फिर हजीर हुआ हूँ लेकर के आपका बेसिक्स कंप्यूटर कोर्स जैसा कि आप सभी ने मेरे चैनल के दुआरा MS Word और Excel सीखा था और बहुत सारे यूजर्स का कहना था कि सर्फ बेसिक्स से बताइए ताकि कि हम लोग को मेरे हमारा जो कोर्स है वो बेसिक्स से एडवांस तक की और बढ़ है और कम्प्लीट अच्छे से हम सीख पाएं तो चलिए स्टार्ट करते हैं अज में MS Paint करने के लिए आप लोग को स्टार्ट में जाना होगा और प्रोग्राम्स में एंड एसेसरी एंड देन गो टू MS Paint यहां क्लिक की जगा लेफ्ट माउस बटन का तो आपको अपन हो जाए देखिए आपके सामने MS Paint का अप्लिकेशन अपन हुआ है और यह जो वाइट एरिया आप देख रहे हैं इसको लोग कैनवस बोलते और यहीं पर हम लोग अपने सारे पेंटिंग के इंस्ट्रुमेंट को या उप्सन को आप लोग बोल सकते हैं कि यूज करेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले क्या है कि जब भी हम लोग पेंटिंग करते हैं तो सबसे पहले मैं वहीं सिखाता हूँ आप लोग को देखिए पैंसिल है लेप्ट मौस को क्लिक किजिएगा और लेप्ट क्लिक करते हुए छोड़ना नहीं है उसको ड्रो करेंगे हैं देखिए है यह है ठीक है कि ड्रोइंग करते समय हम लोगों को यह ध्यान रखना है कि कहीं पर भी थोड़ा बहुत छूटना नहीं चाहिए नहीं तो जब आप कलर फील करेंगे तो क्या होगा कि कलर बाहर आ जागा ठीक है तो यह तो आपका पेंसिल्स था आप देखिए अगर इरेजर का जरुबत पढ़ता है मान लीजे तो देखिए इरेजर हम लोग लेट क्लिक करेंगे इरेजर को लेए देखिए यहां पे समोल इरेजर आ रहा हम चाहते है कि इसको बढ़ा अब इसको मिटाने के लिए लैप बतन का उपयोग करना है जहां पर भी आपको मिटाना है वहां पर जाइए और इसको क्लिक कर दिए देखिए मिट गया न यहां पर थोड़ा सा अपका एक्स्ट्रा मिट एरेज हो गया है ठीक है तो यहां से हम लोग पैंसिल लेंगे और इसको फिल कर देंगा ड्रोइंग कर देंगे ठीक है यह हो गया अब हम लोग एक छोई यह तो मांटेंग का छोटा समयने फिगर बनाया है अब चलिए यहां पर हम लोग पैंसिल एरेजर तो हो गया बकेट बकेट का काम होता है कि आप बाल्ती लीजिए और उसमें ऐसे कलर ढलिए और फिल कर देजिए क। यह आप इसे अब क्या करते चलिए छोटास रहलोंगbold बनाते हैं घर का अश्क सब्सक्राइब थे अइंब यह इन 4 का यूजच करके आप और Your Mind हम चाहा ड्रोइंग बना सकते तो चलिए एक छोटा साम लोग हम बनाते हैं ठीक है देखिए ये है और फिर से रेक्टेंगल लोगा कलर चेंज कर लेंगा अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो जो कलर से ठीक है और यह आपका एलेजर और यहां से आप और इरेज कर देंगे यह आप अपना घर में असानी से हैं ना चोटा बड़ा करके अच्छे से रेज कर सकते हैं साइज कोई मेटर नहीं करता है लेकिन क्या है कि जहां पर जिसी साफ साइज अच्छा लगए और आप वहां पर अच्छे सेट कर सकते हैं यह है आप चलिए फिर से हम अपने ड्रोइंग को कंप्लीट करना स्टार्ट करते हैं यह देखें कि यहां पर स्टी बना देते हैं बैर पर अंदर जाने के लिए वह स्टी तो चाहिए और अच्छा लगए चलिए अब दिए दिरे करके हमें करके फील करते हैं जो आपको कलर अच्छा लगए रूफ का कलर जो अच्छा लगए आप डालो टीक है कि और और पिर से यहां पर कि देखो कि दरवाजा कि तरह दिखना चाहिए खुला होगा दरवाजा चलिए तो ऐसे बनाते हैं इसको कि तो आज आपको जो है मैं सिर्फ होम के अंदर जो जो सारे ओप्संस है ड्रोइंग वाले ओप्संस उसको बता रहा हूं और कुछ कि फाइल बारे ओप्सं को भी बताऊंगा आप कंटिन्यू देखिए वीडियो को और लर्न करते रहें और घरना प्रैक्टिस जरूर किजिएगा ताकि यह आपका हाथ माउस पर बैट जाए अच्छे से कि अब क्या करना यह तो छोटा सा ड्रोइंग मेंने आपको बना कर दिखा दिया अब इसको हम आप चाहते हैं कि नई सेब कर लो जैसे हम मोबैल में सेब करते है न उसी तरद से चलिये तिये आपकाा फाइल मीनू है जिसमें निउ है ठीक है निउ का इस अब काद में हम देखे हैं यहां पर इसका नाम हो जागा हो जो हम फाइल का नाम दिए देखें यह था आपका पे सिक्स options of ms print का ठीक है next class में मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि new क्या होता है open क्या होता है इसको यूज कैसे करते है print का state as a background properties क्या है और भी सारे options के बारे मैं बताऊंगा धन्यवार आप सभी को मेरे वीडियो को देखने के लिए आप लोग जादर जादर इस वीडियो को subscribe कीजिए share कीजिए अगर अच्छा लगे तो और आप लोग को एक task देता हूँ अपने घर में practice कीजिए और जो भी drawing आप बनाते हैं उसको screen shot मेरे comment में डालिए धन्यवार thank you